नमस्कार दोस्तों, बात करते हैं jio financial सर्विस लिमिटेड के। दोस्तों यहाँ पर स्टॉक ने तीन सौ बासठ रुपये पर शेयर प्राइस है, सात रुपये पचपन पैसे की बढ़ोतरी स्टॉक में आज की डेट में देखने को मिली। दो परसेंट के ऊपर स्टॉक में आज की डेट में यहाँ पर बढ़ोतरी देखने को मिली है। दोस्तों दो एक दिन से लगातार स्टॉक यहाँ पर गिरा, फिर यहाँ पर डाउन ट्रेंड देखने को मिला, फिर स्टॉक यहाँ पर गैप अप किया, फिर थोड़ा सा गिरावट की देर में देखने को मिला। तो दोस्तों यहाँ पर जो स्टॉक की जो मूवमेंट देखने को मिल रही है, स्टॉक यहाँ पर लग सकता है तीन सौ अड़सठ पर गैप अप खुल सकता है और यहाँ पर गैप अप के साथ तीन सौ बहत्तर और तीन सौ छिहत्तर के टारगेट की संभावना स्टॉक बना सकता है। दोस्तों अगर यहाँ पर अगर ट्रेड चलता है तो यहाँ पर दो तीन सौ चौंसठ और तीन सौ अड़सठ के टारगेट अपने को मिल सकते हैं। बाकी अगर डाउन ट्रेंड रहता है ब्रेकआउट तीन सौ साठ के नीचे तो यहाँ पर तीन सौ छप्पन और तीन सौ बावन के यहाँ पर आने की संभावना स्टॉक बना सकता है। बाकी जो मेन सपोर्ट यहाँ पर स्टॉक का बनता हुआ देखने को मिल रहा है दोस्तों, जो कि तीन सौ बावन के आसपास स्टॉक यहाँ पर सपोर्ट बना सकता है, मेन यहाँ पर नीचे का सपोर्ट बन सकता है। बाकी अप ट्रेंड के साथ तीन सौ साठ और तीन सौ चौंसठ के ऊपर अगर स्टॉक सस्टेन करता है ऊपर की तरफ तो यहाँ पर तीन सौ अड़सठ का टारगेट रख सकते हैं और तीन सौ बहत्तर रुपये के तक जाने की संभावना है। स्टॉक धीरे धीरे यहाँ पर फिर गैप अप के साथ बना सकता है। तो दोस्तों अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाजार में निवेश करते हैं, इसमें वित्तीय जोखिम की संभावना हो सकती है, कृपया अपनी जिम्मेदारी पर बाजार में निवेश कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।